हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी velvet वाले फैब्रिक में सलवार की कटिंग। बहुत ही इजी और सिंपल से तरीके के साथ मैं आपको सलवार की कटिंग करना बताऊंगी। और velvet वाले फैब्रिक की कटिंग करनी काफ़ी मुश्किल होती है, लेकिन मैं आपको बहुत सिंपल सा तरीका बताऊंगी जिसके साथ आप भी अपनी सलवार की कटिंग कर पाएंगे। तो ऐसे जो मेरे पास velvet वाला फैब्रिक है तो इसको मैंने ऐसे अच्छे से सेट कर लिया है, जी देखिए। और ऊपर इसके सीधी साइड है और नीचे इसकी रॉन्ग साइड है। और जो हम इस फैब्रिक की कटिंग करेंगे वो हम सीधी साइड से कटिंग करेंगे। अगर हम रॉन्ग साइड से कटिंग करते हैं तो फैब्रिक नीचे चिपक जाता है, उसकी कटिंग करनी काफ़ी मुश्किल हो जाती है। तो velvet की कटिंग करने के लिए हम हमेशा सीधी साइड से ही इसकी कटिंग करेंगे तो हमारा फैब्रिक है नीचे से चिपकेगा नहीं। तो ऐसे मैंने इसे फोल्ड कर लिया है, जी देखिए इस तरह से। और ऐसे फोल्ड करने के बाद अब हम जो ऊपर से अनइक्वल फैब्रिक है उसकी कटिंग कर लेंगे। जी देखिए इसकी हम सीधी साइड से ही कटिंग करेंगे। सीधी साइड से कटिंग करने से क्या होता है, जो नीचे से हमारा फैब्रिक है वो पेस्ट नहीं होता। अगर हम रॉन्ग साइड से कटिंग करते हैं तो सीधी साइड नीचे से पेस्ट हो जाती है। और इस सलवार की जो लेंथ है मेरे पास थर्टी फाइव इंच है, उसमें से हम पाँच इंच बेल्ट के लिए कम कर देंगे तो हमारे पास तीस इंच आएगा। तीस इंच में हम डेढ़ इंच लेते हुए यानी कि साढ़े इकतीस इंच की हम कटिंग करेंगे। तो इस तरह से हम निशान लगाएंगे साढ़े इकतीस इंच का। और ये मेरे पास ढाई मीटर फैब्रिक है और इस तरह से हम निशान लगा लेंगे। और उसके बाद जहाँ से हम पौंचे का निशान लगाएंगे बारह इंच, साढ़े पाँच इंच हमारे पास पहुंचा है तो हम बारह इंच पर निशान लगाएंगे। और ऊपर से हमारी ये बेल्ट रेडी हो जाएगी। अब जो हमने निशान लगाए हैं इन निशानों के ऊपर इसकी कटिंग कर लेंगे। और जो जहाँ से जो किनारी है इसको भी हम कट करेंगे। और उसके बाद इसे हम जहाँ से कट कर लेंगे। और जो ऊपर हमारे पास फैब्रिक बचेगा इसमें से हम बेल्ट की कटिंग करेंगे। और ये हमारे दो पार्ट्स की कटिंग हो चुकी है। और अब हम इसमें से बेल्ट की कटिंग करेंगे। तो दोनों साइड जहाँ से हाफ इंच छोड़ देंगे, उसके बाद जितनी हमारे पास बेल्ट तैयार है बीस बाईस इंच उसका निशान लगा लेंगे, हाफ इंच एक्स्ट्रा लेंगे। और आठ इंच की हम बेल्ट कट करेंगे क्योंकि ये बाद में पाँच इंच की रह जाएगी ऊपर नेफा फोल्ड करने के बाद। और इस तरह से हम इसकी कटिंग कर लेंगे।
और उसके बाद जो दूसरा फैब्रिक है जहाँ से इसको भी कट करके अलग अलग कर लेंगे और बाकी के फैब्रिक को हम डबल फोल्ड कर लेंगे। जी देखिए इस तरह से हमने इसे डबल फोल्ड कर लिया है और जहाँ से ये किनारी वाली साइड है और दूसरी तरफ भी ये किनारी वाली साइड है और दोनों साइड से हम किनारी वाली साइड को कट कर लेंगे। और दूसरी तरफ से भी से भी हम इसे कट करेंगे। और जो इस फैब्रिक को भी हमने सीधा रखा है। जी देखिए ऊपर से बंद वाली साइड है और जहाँ से ये खुली हुई साइड है तो अंदर की साइड इसकी रॉन्ग साइड है, तो मैंने इस तरह से फैब्रिक को रखा है। और इसी तरह से हमने दूसरे साइड से भी ऐसे ही फैब्रिक को रखा है। किनारी वाली साइड इस तरफ है जी देखिए ऐसे, और खुली हुई साइड इस, इस तरफ है और बंद वाली साइड दूसरी तरफ है। अब हम जहाँ से पाँच इंच का निशान लगाएंगे क्योंकि ये फैब्रिक मैं एक्स्ट्रा निकाल रही हूँ नीचे पोंचे के लिए लगाने के लिए। और उसके बाद हम साढ़े इकतीस इंच पर निशान लगाएंगे और पोंचा रखेंगे ढाई इंच। और इसी तरह से हम दूसरी साइड पर भी निशान लगाएंगे साढ़े इकतीस इंच का और पोंचा रखेंगे हम ढाई इंच। और इस निशान को दूसरे निशान के साथ हम इस तरह से एंची टेप की हेल्प से मिला लेंगे और इस तरह से ड्रॉ कर लेंगे। और उसके बाद फ्रेंड्स अब हम जहाँ से आसन का निशान लगाएंगे दस इंच पर और इसी तरह से हम दस इंच पर निशान दूसरी साइड पर भी लगाएंगे। जी देखिए ऐसे। और अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे जो हमने निशान लगाए हैं उनके ऊपर। जी देखिए अगर आप भी इसी तरह से कटिंग करते हैं सलवार की सीधी साइड से तो आपका फैब्रिक है नीचे चिपकेगा नहीं। बहुत ही सिंपल और आसानी से आप इसकी कटिंग कर पाएंगे। अगर आप कुर्ती की कटिंग करते हैं वो भी आप इसी तरह से कीजिएगा। मैं तो हमेशा जो भी velvet वाला स्नेल का फैब्रिक होता है उसकी कटिंग हमेशा ऐसे ही करती हूँ, तो वैसे ही तरीका मैंने आपके साथ शेयर किया है। जो भी ऊपर हमारी जुड़ी हुई साइड है उसको कट करके अलग अलग कर लेंगे।
और इसे जहाँ से भी कट करेंगे और जहाँ से आसन को कट कर लेंगे। तो इस तरह से फ्रेंड्स हमने अपनी सलवार की कटिंग कंप्लीट कर ली है। मैं हमेशा इसी तरह से velvet वाली फैब्रिक की कटिंग करती हूँ, वही तरीका मैंने आपके साथ शेयर किया है। और इस फैब्रिक को हम अपने पोंचे में यूज़ करेंगे। आई होप आपको हमारी ये कटिंग अच्छी लगी होगी, कुछ समझ में आया होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर आपको कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर हमसे पूछ सकते हैं, उसका हम पूरा रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे। तो फ्रेंड्स प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा, क्योंकि हमें एक वीडियो बनाने में काफ़ी सारी मेहनत लगती है। और जे आप जो वीडियो देख रहे हैं ना, जे मैं एक घंटे में इसे कंप्लीट किया है मैंने सिर्फ इसकी कटिंग, जो आप सात मिनट में ये वाली वीडियो देख रहे हैं। तो प्लीज़ फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करा करें, शेयर करें करें अपने फ्रेंड्स के साथ। तो ऐसे जो हमारे चार कुंदों की कटिंग हो चुकी है और दो इसके पार्ट है और एक बेल्ट है। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। Thank you, thanks for watching, bye bye, take care.